हेलो दोस्तों, welcome to easy investing. तो आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे ETF के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि ऐसा इंडेक्स का ETF है जो कि सबसे ज़्यादा गिरावट शो कर रहा है। देखिए, मार्केट में कई सारे इंडेक्स हैं, उनमें से ये ETF जिस इंडेक्स को कवर करता है सबसे ज़्यादा गिरावट है। तो चलिए बात कर लेते हैं वो कौन सा ETF है और क्या इस प्राइस में निवेश करना सही रहेगा या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कौन सा है ये ETF. तो जिस ETF के बारे में हम बात कर रहे हैं वो है Mirae asset का nifty 200 alpha 30 ETF, जिसका की प्राइस है 26.28 रुपीज़। और इसको देखेंगे तो इस गिरावट में ये एक ऐसे इंडेक्स का ETF है जिस इंडेक्स में सबसे ज़्यादा गिरावट हुई है और जिस वजह से यहाँ भी सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। एक महीने में साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा की गिरावट शो किया है और जो मार्केट जब हाई पे था अपने तकरीबन 30 अगस्त के आसपास, तो वहाँ से देखेंगे तो इस ETF में यानी इस पूरे इंडेक्स में 11 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि जितने भी मार्केट में इंडेक्स हैं उनसे कहीं ज़्यादा है। क्योंकि मार्केट में और भी index ETF है, ब्रॉडर मार्केट में आएंगे तो निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी फिफ्टी को देखेंगे तो ऊपर से लगभग एक साल के चार्ट में आज की डेट में साढ़े सात परसेंट तक की गिरावट है। वहीं निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी का जो ETF है जूनियर बीज, वहाँ पे देखेंगे तो अभी साढ़े नौ परसेंट के आसपास की गिरावट है। वहीं आप यहाँ मोतीलाल ओसवाल का निफ्टी 500 ETF भी देख सकते हैं, जिसमें कि मिड कैप और स्मॉल कैप भी आ जाता है। तो वहाँ भी देखेंगे तो एक साल के चार्ट में अभी सिर्फ साढ़े छः परसेंट के आसपास की ही गिरावट है। तो इंडेक्स वाइज उतनी बड़ी गिरावट नहीं हुई है, हालांकि काफ़ी लंबी गिरावट हो गई है, बीते एक डेढ़ महीने से गिरावट जारी है, पर गिरावट कोई बहुत बड़ी नहीं है। निफ्टी फिफ्टी में जैसा कि हमने दिखाया, सिर्फ यहाँ पर आपको साढ़े सात परसेंट के आसपास की ही गिरावट है। तो अब देखिए, जिस इंडेक्स के ETF के बारे में हम बात कर रहे हैं आज, वो जो कि Mirae asset का nifty 200 alpha 30 ETF है, यहाँ पर साढ़े ग्यारह परसेंट की गिरावट है और यहाँ पर एक निवेश का अच्छा मौका बन भी रहा है, क्योंकि ये इंडेक्स अच्छी खासी गिरावट दिखा चुका है और यहाँ पर आपको कोई इशू भी नहीं है, वॉल्यूम भी अच्छा खासा आता है और एक साल से ज़्यादा समय हो चुका है इस ETF को मार्केट में। और इसके फंडामेंटल्स वगैरह भी देख सकते हैं। ए यू एम साइज़ जो है वो 305 करोड़ का है, नंबर, नंबर ऑफ स्टॉक 30 का है, एक्सपेंस रेशियो 0.38 का है। और बाकी नीचे आएंगे तो इस ETF का जो सिंबल है वो आप देख सकते हैं, alpha ETF इस ETF का सिंबल होने वाला है। बाकी इसमें 30 स्टॉक हैं और ये सभी लार्ज कैप कंपनीज होती हैं, तो यहाँ पर कोई भी मिड या स्मॉल कैप कंपनीज नहीं है, सभी लार्ज कैप कंपनीज हैं। और यहाँ पर आपको कई सारे, जैसा कि index ETF है तो यहाँ पर आपको कई सारे सेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं। तो देखिए जनरली क्या होता है कि हम जब कभी किसी सेक्टोरियल ETF में निवेश करते हैं या फिर थीमेटिक ETF में निवेश करते हैं तो वो पूरा ETF उस पर्टिकुलर सेक्टर या उस पर्टिकुलर थीम पर ही डिपेंड होता है। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं बेनिफिट होता है जब हम किसी index ETF में निवेश करते हैं, क्योंकि वहाँ पर कई सारे इंडेक्स होते हैं, सॉरी कई सारे सेक्टर होते हैं। तो हो सकता है कोई सेक्टर ना परफॉर्म कर रहा हो उस समय, पर कोई दूसरा सेक्टर जरूर परफॉर्म कर जाता है उस समय, तो जिससे उस पूरे ETF में बेनिफिट हो जाता है और वो ETF का प्राइस थोड़ा सा कम गिरता है या फिर ऊपर चला जाता है।
तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे सेक्टर देखने को मिल जाते हैं इस nifty 200 value 30 total return index को, जिसको कि ये ETF कवर करता है। और यहाँ पर फाइनेंशियल सर्विसेज का एक बड़ा वेटेज है इकतीस परसेंट, फिर ऑयल एंड गैस का अट्ठाईस परसेंट और मेटल्स एंड माइनिंग का अठारह percent, power ten point seven percent, construction and materials का पाँच परसेंट, केमिकल्स लगभग चार परसेंट के आसपास, फिर टेली कम्युनिकेशन लगभग एक परसेंट। और इस इंडेक्स ने बीते कुछ समय पहले काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के भी दिए थे अपने निवेशकों को, जो कि अगर आप कंपेयर करने करने जाएंगे निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी या निफ्टी फाइव हंड्रेड या अदर जितने भी इंडेक्स हैं, तो काफ़ी अच्छे रिटर्न हैं कंपेरिजन विथ, देख सकते हैं पैंसठ परसेंट के रिटर्न निकाल के दिए हैं बीते एक साल में। बीते पाँच साल का सी ए जी आर बत्तीस परसेंट का है और सिंस इंसेप्शन सत्रह दशमलव दो परसेंट का रिटर्न है। तो रिटर्न वाइज भी काफ़ी अच्छा ETF दिख रहा है। पी रेशियो भी ठीक ठाक है, अच्छा पी है ट्वेल्व पॉइंट सेवन का। और यहाँ पर आप टॉप टेन कंपनीज़ का वेटेज देख सकते हैं। देखिए वैसे तो मार्केट में और भी ETF आपको मिल जाएंगे जो कि इस वाले ETF से ज़्यादा गिरावट शो कर रहे हैं, पर वो किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर या थीम के ETF हैं। पर जिस ETF के बारे में हम आपको आज शो कर रहे हैं, जो Mirae asset का nifty 200 alpha 30 ETF है, ये एक इंडेक्स का ETF है। यहाँ पर आपको कई सारे सेक्टर देखने को मिल जाते हैं। और जैसा कि आपको पता ही होगा, हम अक्सर अपने वीडियोस पे बोलते रहते हैं कि देखिए जो इंडेक्स वाले ETF होते हैं ना, वो थोड़े से ज़्यादा सेफ होते हैं, क्योंकि वहाँ पर कई सारे सेक्टर होते हैं तो जो कि गिरावट में काफ़ी हेल्प करते हैं। कि ऐसा तो है नहीं है कि हर सेक्टर नीचे जा रहा होता है, कोई ना कोई सेक्टर हर समय परफॉर्म कर ही रहा होता है, तो रिकवरी के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो जिस वजह से अगर आप index ETF में निवेश करते हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी सेफ्टी ज़्यादा रहती है। और यहाँ पर सभी लार्ज कैप स्टॉक है तो यहाँ पर और भी रिस्क कम हो जाता है। तो जिस वजह से आप चाहे तो यहाँ पर निवेश कर सकते हैं या फिर आप अपने वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं और फर्दर गिरावट का वेट कर सकते हैं। तो ये ETF अभी के टाइम में निवेश के पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा ऑप्शन नज़र आ रहा है, क्योंकि इंडेक्स वाइज काफ़ी अच्छी ज़्यादा गिरावट भी हो चुकी है और यहाँ पर एक निवेश का अच्छा मौका भी बन रहा है। तो आप चाहते हो यहाँ पर निवेश के पॉइंट ऑफ व्यू से इस ETF में पैसा निवेश करना चाहें तो कर सकते हैं। पर हाँ, गिरावट के लिए पैसा ज़रूर रखिएगा एवरेज करने के लिए, क्योंकि इन फ्यूचर यहाँ से थोड़ी सी और भी ज़्यादा गिरावट आती है तो आपके पास एवरेजिंग का पैसा ज़रूर होना चाहिए। और हो सके तो यहाँ पर जो पैसा लगाइएगा वो लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेक्टिव से ही लगाइएगा, क्योंकि देखिए मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है तो हो सकता है अगर आप स्विंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आएँ तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लग सकता है। तो हो सके तो आप जो भी पैसा लगाएं वो लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेक्टिव से लगाएं तो ज़्यादा बेटर चॉइस होगी। बाकी ये वो ETF था जो हम आपके साथ शेयर करना चाहते थे। तो I hope ये ETF आपको पसंद आया होगा। बाकी वीडियो पसंद आया है या फिर ETF पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।